दोस्तों इंडियन नेवी की तरफ से ट्रेडमैन की पोस्टों पर कुछ वैकेंसी आई है। आज की इस वीडियो में मैं आपको इसके फॉर्म को फिल करने की पूरी प्रोसेस बताने वाला हूं स्टेप बाय स्टेप, ताकि आप भी अगर इसका फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो आपसे कुछ भी मिस्टेक ना हो जाए। फटाफट चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर, ज़्यादा टाइम ना बर्बाद करते हुए। जैसे कि आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है, मैं डायरेक्ट उस वेबसाइट पर आ गया हूं जहां से आपको इंडियन नेवी ट्रेडमैन के लिए फॉर्म अप्लाई करना है। वेबसाइट की लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी और साथ में इसके लिए आप www.sarkariresult.com पर भी विजिट कर सकते हैं, जहां से आप ज्वाइन इंडियन नेवी ट्रेडमैन वाली पोस्ट को ओपन कर लेंगे। इसके नीचे आपको अप्लाई ऑनलाइन वाली लिंक मिल जाएगी, जिस पर आप क्लिक करके डायरेक्ट इसी वेबसाइट पर आ जाएंगे। नीचे दी हुई है इसकी स्टार्टिंग डेट और क्लोजिंग डेट। यहाँ पर आपको लॉगिन का ऑप्शन मिल जाएगा, जिसमें आपको यूजर आईडी डालनी है, लॉगिन आईडी डालनी है और नीचे पासवर्ड डालना है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप रजिस्टर पर क्लिक कर दें और अपना न्यू रजिस्ट्रेशन कर लें। जैसे कि मैंने रजिस्टर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दिया था। अब यहाँ से एप्लीकेंट का नेम पूछा जा रहा है, उसकी डेट ऑफ बर्थ मांगी जा रही है, ईमेल आईडी मांगी जा रही है और मोबाइल नंबर मांगा जा रहा है। सभी डिटेल को फिल करने के बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है आपको। यहाँ पर साफ साफ दिया गया है कि जो भी आप डिटेल को फिल करेंगे वो टेंथ की मार्कशीट से फिल करें, नहीं तो आगे चल के आपको प्रॉब्लम हो सकती है। डिटेल्स को आप कैपिटल लेटर में ही फिल करेंगे, जैसे मैं आपको भर के दिखा देता हूँ। जैसे कि यहाँ पर आपको ईमेल आईडी नजर आ रही है, कैपिटल लेटर में लिखी नजर आ रही है। अब कई लोग बोलेंगे सर इसको स्मॉल लेटर में लिखना था। यहाँ पर स्मॉल लेटर में लिखने के लिए ऑप्शन नहीं मिलेगा आपको। जो भी ईमेल आईडी आप डालेंगे, चाहे तो आप स्मॉल लेटर में भी डालें, वो ऑटोमेटिक कैपिटल लेटर में हो जाएगी। मोबाइल नंबर डालने के बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है आपको। ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पर और ईमेल आईडी पर भी भेज दी गई है। ओके कर दें इसे। कभी कभार मोबाइल पर ओटीपी देर से आती है तो डायरेक्ट आप ईमेल आईडी लॉगिन कर लें। जैसे कि मैंने यहाँ पर ऑल मेल पर क्लिक कर दिया है, इस पर ओटीपी आ गई है नेवल डॉकयार्ड की तरफ से। तो ओटीपी ये चार अक्षर की है, three three seven zero. Verify and register पर क्लिक करना है आपको। ओके कर दें इसके बाद। अब यहाँ पर आपकी लॉगिन आईडी और पासवर्ड लिख कर आ जाएगा। इसको कॉपी कर लें या फिर आप इसकी फोटो भी खींच सकते हैं। मैंने इसको कॉपी करके नोटपैड में पेस्ट कर लिया है ताकि मुझे आगे लॉगिन करने के लिए जब इसकी जरूरत पड़े तो मैं इसको डाल सकूं। अब आपको यहाँ पर होम का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। लॉगिन आईडी वाले कॉलम में लॉगिन आईडी डालनी है, पासवर्ड वाले कॉलम में वो पासवर्ड डाल देना है। दोनों चीज़ें डाल दी मैंने, लॉगिन पर क्लिक कर देते हैं। लॉगिन होने के बाद सबसे पहले आपके सामने ये ऑप्शन आएगा, I am an Indian national, यानी कि मैं भारत का निवासी हूँ। मैंने उस पर क्लिक कर दिया है। आगे मेरी कुछ डिटेल्स लिख कर आ रही थी, यहाँ पर मैं अपने फादर का नाम डाल देता हूँ, आगे मदर का नाम डाल देता हूँ। नीचे पूछा जा रहा है क्या आपने कभी अपना नाम चेंज किया है टेंथ करने के बाद, तो अगर आपने किया है तो आप यस कर सकते हैं। इसके बाद आपकी डिटेल पूछी जाएगी, अगर आपने नहीं किया है तो नो कर दें। वैसे ज़्यादातर लोग नहीं करते हैं तो इस पर नो कर देते हैं। Is date of birth in the matriculation certificate are same and mention date of birth certificate, यानी कि आपका जो डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट बना हुआ है उस पर जो डेट ऑफ बर्थ लिखी है और टेंथ की मार्कशीट में डेट ऑफ बर्थ लिखी है वो सेम है, तो आपको यहाँ पर यस करना है। अगर नहीं है तो नो करना है, या फिर date of birth certificate available नहीं है तो इस पर क्लिक कर सकते हैं आप। मैरिटल स्टेटस यानी कि शादी हो गई है या नहीं हो गई है, इसमें से आपको सेलेक्ट करना है। किस स्टेट के निवासी हैं, इसमें से अपना स्टेट सेलेक्ट कर लें। रिलीजन कौन सा है, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लें। जेंडर नेशनलिटी इंडियन का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पर आपको अपना पहचान चिन्ह डालना है, जो भी आपका पहचान चिन्ह हो। इसमें आधार कार्ड नंबर डालना है, नीचे एड्रेस डालना है। सभी कॉलम आपको भरने पड़ेंगे। नीचे पूछा जा रहा है आपसे क्या आपका परमानेंट एड्रेस और करस्पॉन्डिंग एड्रेस यानी कि प्रेजेंट एड्रेस सेम है, तो आपको यहाँ पर यस करना है। अगर डिफरेंट है तो आप नो करके अपना करस्पॉन्डेंस एड्रेस डाल सकते हैं। मेरा सेम है तो मैं यस कर देता हूँ। सेव एंड प्रोसीड पर क्लिक कर दें। अब नीचे आपसे एजुकेशन डिटेल्स मांगी जा रही हैं, जैसे कि यहाँ पर टेंथ की डिटेल भरनी है, ट्वेल्थ की है तो ट्वेल्थ की डिटेल भरनी है, डिप्लोमा किया है तो डिप्लोमा की डिटेल भरनी है। ऐसी ही आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो जो आपके पास हो वो आप लगा सकते हैं यहाँ पर। इसके बाद आपको यहाँ पर नीचे अप्रेंटिस की डिटेल भरनी पड़ेगी, जो आपके मैंने आईटीआई की बात की हो, तो मैं ये करके इसको भर लेता हूँ। इसमें जो ऑप्शन है अप्रेंटिस स्कूल ट्रेनिंग, उसमें से आपको यहाँ पर चार ऑप्शन मिलेंगे, इनमें से कोई एक चुनना पड़ेगा। जहाँ से आपने की हो उसको सेलेक्ट कर लें। ट्रेनिंग पीरियड यहाँ पर आएगा, कब से कब तक आपने ट्रेनिंग की है। क्या आपके पास एनसीवीटी अप्रेंटिस सर्टिफिकेट है तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं, नहीं तो यहाँ पर नो कर दें। सर्टिफिकेट का नंबर, सर्टिफिकेट की last date, token number apprentice school की ट्रेनिंग में मिला हो। ट्रेड, किस ट्रेड के लिए आपको अप्लाई करना है, यहाँ पर ऑप्शन आ जाएंगे ऑटोमेटिक, जो आपने ट्रेड चुनी हुई है उस हिसाब से। पोस्टिंग का प्रेफरेंस यहाँ पर सेलेक्ट करना है आपको, चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से एक एक करके सेलेक्ट कर लें। सेव एंड प्रोसीड पर क्लिक कर दें। कैटेगरी सेलेक्ट करनी है यहाँ पर, किस कैटेगरी में आप आते हैं, विकलांग हैं या नहीं है, एक्स सर्विसमैन है या नहीं है, गवर्नमेंट एम्प्लॉय है या नहीं है। सेव एंड प्रोसीड पर क्लिक कर दें। इसमें आपको यहाँ पर फोटो लगानी है और यहाँ पर साइन अपलोड करने हैं। इसके बाद यहाँ पर नीचे ऑप्शन जो आपको मिल रहे हैं, इसमें आपको टेंथ की मार्कशीट अपलोड करनी है। फिर से यहाँ पर टेंथ का सर्टिफिकेट या फिर मार्कशीट आप अपलोड कर सकते हैं। अगर सर्टिफिकेट है तो सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है, मार्कशीट है तो मार्कशीट आपको अपलोड करनी है। एनसीवीटी का सर्टिफिकेट अपलोड करना है, फोटो आईडी प्रूफ यानी कि Aadhaar card, driving licence, passport वगैरह जो कुछ हो आपके पास वो यहाँ पर अपलोड करना है। अगर कोई दूसरा एडिशनल डॉक्यूमेंट है तो उसको यहाँ पर आप अपलोड कर सकते हैं। जिस पर रेड स्टार बने हुए हैं वो सभी डॉक्यूमेंट अपलोड करना कंपलसरी है। इसके बाद नीचे आपसे पूछा जा रहा है क्या आपने जो भी डिटेल्स को फिल किया है वो आप आगे फ्यूचर में जॉब अपॉर्चुनिटीज़ जो आपको मिलने वाली हैं उसके लिए शो करना चाहते हैं अपनी इन्फॉर्मेशन को या नहीं करना चाहते, तो आप यहाँ पर येस या नो कोई भी कर सकते हैं, आपकी मर्जी है। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर फोटो, सिग्नेचर और सभी फाइलों को अपलोड कर दिया है। इस वाले ऑप्शन पर आप चाहें तो नो कर सकते हैं या येस कर सकते हैं, आपकी मर्जी है। मैंने यहाँ पर येस कर दिया है। Save and proceed to next पर क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पर आपके सामने आपका पूरा फॉर्म फिल होकर आ जाएगा। आप बारीकी से सभी डिटेल को चेक कर लें ताकि आपसे कुछ भी मिस्टेक ना हो गई हो। इसके बाद जब आप स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर आपको क्लिक करने का, सेल्फ डिक्लेयर करने का ऑप्शन मिलेगा, इस पर टिक लगाना है आपको। या फिर अगर आपसे कुछ मिस्टेक हो गई हो तो एडिट कर सकते हैं यहाँ से आप, नहीं तो आप सबमिट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर देता हूँ।
अब यहाँ पर बोला जा रहा है कि आपने सही से फॉर्म को चेक कर लिया है, क्योंकि एक बार सबमिट होने के बाद आप इसमें कोई भी एडिट नहीं कर सकते। तो यस कंफर्म पर क्लिक कर दें अगर आपने चेक कर लिया है इसे तो। अब आपके सामने ये भरा हुआ फॉर्म खुलकर आ जाएगा। सबसे नीचे आपको प्रिंट का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करके प्रिंट आउट निकाल लेनी है या फिर इसको स्किप करके रख लेना है। तो दोस्तों इस तरीके से आप भी नेवी ट्रेडमैन के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको इसमें फोटो, सिग्नेचर वगैरह अपलोड करने में समस्या आ रही है तो आप ये वाली वीडियो देख सकते हैं, जिसमें मैंने step by step photo, signature और डॉक्यूमेंट वगैरह आपको कैसे कन्वर्ट करने हैं, कैसे अपलोड करने हैं, उसकी पूरी प्रोसेस बता रखी है। और अगर आपको फिर भी कुछ समस्या आ रही है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।